प्यारे बच्चों, हम लोग SMUGSTA diyas पढ़ लायतें, समुच्य का वीविध अभ्यास, वी वीध में हमने आपको पारगा दूसरा कोशिन करा दिया था, अब हम तीसरा कोशिन करेंगे, कोशिन नम्र थ्री है, Okay exercise वीविध, क्वेशन नमर थ्री आपको ABC 3 समुच्चे दिये हैं इस प्रकार यहां दिया हुआ है दिया है ABC 3 समुच्चे है ABC 3 समुच्चे इस प्रकार है A union B बराबर A union C तथा A intersection B बराबर A intersection C तो आपको यह प्रूफ करना है तो सिद्ध कीजे प्रूफ देट B बराबर C समुच्चे B बराबर C आए देखते हैं इसको आपको दिया हुआ है प्रश्चना नुसार A union B बराबर A union C दोनों तरफ B के साथ यूनियन लेने पर तो A union B का intersection लेने पर दोनों तरफ B के साथ intersection लेने पर A union C intersection B अब यहां पर यह intersection union पर वित्रित होगा कैसे वित्रित होगा यानि B का intersection A के साथ नहेंगे और B का intersection B के साथ एसे ही यह B का intersection union पर कैसे वित्रित होगा यह A के साथ intersection होगा फिर बीच में union फिर C के साथ intersection होगा तो आए इसका कैसे वित्रित करते हैं वित्रण के नियम से यह हो जाएगा A intersection B union B intersection B बराबर यहाँ पर वित्रण के नियम से A intersection B और union C intersection B यह कहां से आया वित्रण के नियम से तो अब यहाँ पर देखिए A intersection B और B का B के साथ intersection वही रहेगा बी ही रहेगा तो union B बराबर A intersection B union C intersection B A intersection B यह C intersection B और B intersection C एक ही बात है इसको हम ऐसे भी निख सकते हैं B intersection C क्योंकि B intersection C और C intersection B एक ही उतक intersection में कम इनमे के नियम का पानल होता है तो अब यहाँ पर देखिए A intersection B की जो वह रहन हुए इसका माल यह और B का union दोनों का union किसके बराबर होगा अब आप इसको ऐसे समझ सकते हो देखो ऐसे समझे है जैसे यह है यह बी है अब दोनों का intersection यह B चालना भाग और B का union पूरा B के बराबर होगा यह यह भाग और B दोनों का union किसके बराबर होगा बी के यह पूरी वहम किसके बराबर आएगी तो इस इस इक विए बराबर क्या है गया A intersection B union B intersection C question number 1 अब आईए उन्ह प्रष्णा अंसाद आप देखिए यहीं समझीजिए आप इसको A union B बराबर A union C दोनों तरफ intersection नहेंगे C के साथ तो A union B का intersection C के साथ यह हो जाएगा और यहाँ पर बित्रल का नियम से फिर से बित्रल का नियम intersection इस intersection जो है union पर वित्रित होगा यानि C का intersection एक बार A के साथ होगा फिर B के साथ होगा फिर दोनों का union होगा ऐसे A intersection C और फिर union बीच में और B intersection C और इधर क्या होगा A intersection C union C intersection C अब A intersection C आप देख रहें A intersection C किसके बराबर है A intersection B के यहाँ मान रख दीजिए union B intersection C बराबर A intersection C और union C का C के साथ intersection C ही आएगा आप जैसे यहाँ समझे से इसको भी ऐसे आप समझ सकते हैं जैसे यह A है और यह C है A और C तो A और C का जो intersection है तो यह भाग है और इस intersection और यह C पूरा इन दोनों का union क्या होगा यह पूरी चीज किसके बराबर होगी C के बराबर होगी यह C हो गया A intersection B union B intersection C यह बराबर C यह C बराबर A intersection B union B intersection C equation number 2 अब देखें समिकरण 1 में भी यही है B बराबर A intersection B union B intersection C और 2 में भी C बराबर A intersection B union B intersection C तो समिकरण 1 वादो से आप क्या कहोगे समिकरण 1 वादो से हम कह सकते हैं कि समुच्चे B बराबर समुच्चे C हैंस पूरी इस तरह यह से दो गया आप next question देखेंगे question number 4 है question number 4 कह रहा है दिखनाइए कि चार प्रतिबंद तुम है दिखनाइए दिखाइए चार प्रतिबंद क्वाद को लिखनाइए पहनी क्यों क्यों आना से पहल में धाए दर शब्सेट आप दूसरा शाए माइनस बी बराबर फाई तीसरा ए यूनियन बी बराबर बी और चौथा ए इंटरसेक्शन बी बराबर ए आए देखते हैं इसका समूशन क्या है परना इस दा सबसेट आप बी इसका क्या आर्थ होता है एक सारे तत्त बी में हैं यानि पूरा पूरा ए और जो है वी में है पूरा ए बी में है एक सभी अर्णिवेंट्स बी में है अब यहां पर इसका आर्थ है कि एक सभी अवयो बी में है और दूसरे में कह रहा है ए माइनस बी बराबर फाई ए माइनस बी ए माइनस बी का क्या आर्थ है ए माइनस बी का अर्थ है कि एर्थ है एक वो वे अवयो एक वे अवयो जो बी में ना हो अर्थ है एक अवयो में से बी के अवयो को घटा दें जो बचेगा वह एक आवयो वही ए माइनस बी होगा तो यहां पर क्या बच रहा है कुछ बी नहीं बच रहा गटाने कर इसका अमंद पूरा पूरा ए अवयो बी में है इसी में तो कुछ नहीं अगर कुछ B से अगर इसके सारे और इसमें ना होते तो इसमें कुछ ना कुछ आवयो बस्ता तो वे एक वे आवयो जो बी में ना हो तो यहां पर चूकी ना हो ताम लिख सकते हैं आप क्या कि चूकी ए माइनस बी बराबर फाई फाई का मतना होता रिक्त समुचे एक भी आवयो नहीं है अता इस पस्थ है जब घटाने पर सारे अवयो घट गए तो कुछ बचा ही नहीं तो इसका बंदब इस पस्थ है कि एक सारे अवयो बी में है एक के सभी और यो कहां है बी में हैं जब एक सभी और बी में हैं तब क्या होगा अता इस दा प्रापर सबसेट आओ अब आए तीसरा पार्ट देखाना है यही चीज यह सब दि दीक आर्टार्थ या बताना पाइलये की कोई भी समच अब यह चीज हम जानते हैं हमराँ जानते हैं ए इस सबसेट आफ एयो जो है ए यूनियन वी और एक प्रापर सबसेट होगा क्योंकि union में सारे के सारे होगे बी के होगे तो एक सारे इसमें हई है इसका अब यह यह होगा अब ए यूनियन भी किसके बराबर दिया है ए इसको सबसेट आउफ ए यूनियन भी किसके है बी के यहां पर कि सिद्ध हो गया तीसरा वादना भी पहले कि तुम्य हो गया चोथा में आईए चोथा में भी हम इस तरह से करेंगे हम जानते हैं हम जानते हैं कि ए इंटरसेक्शन वी जो होता हूँ सबसेट होगा इंटरसेट होगा बी का कि इसके सारे तर तो ए में भी होगे और यह चीज आपको दिया हुआ है एक बराबर है एंटरसेक्शन वी बराबर ए दिया हुआ है तो ए इस दा सबसेट आउग भी यही चीज आपके तो इसका बंग अब कि इसका आर्थ भी यही है इसका भी यही अर्थ है इस तरह से यह चारों जो यह दिये हुए हैं चारों आख प्रतिबंद यह सब सेम है नेक्स कुश्चन देखते हैं लोग पाच्वा कुश्चन है प्रूब देट यह पर्मा आपको दिया है क्या दिया है देखी दर दिया है एड़ा सब्सेट आप दी तो सिद्ध करना है प्रूब देट इसको कैसे सिद्ध करते प्रूबर सब्सेट एक्स इसका कोई अर्मेंट नेंगे और दिखार देंगे वह इसमें भी है यह इसका प्रूबर सब्सेट सिद्ध हो जाएगा आईए मानते हैं माना एक्स इजद्स इजद्ध एरिणफ आफकर सी माइनफ बी तो अंतर की परिवासा क्या कहती है आपकी अंतर की परिवासा क्या ayrत का क्या आर्थ है परिवासा परिभासा से A-B पराबर क्या होता है वे तक एक्स X is the element of A and X does not the element of B यह होता है कि X वे तक जो A में हो परन्तु B में ना हो तो यहाँ पर हमने X यह माना तो माना X is the element of C-B तो यहाँ क्या होगा X is the element of C and X does not the element of B यह यहाँ से आप सुनेए यहाँ पर X is the element of C तो होगा and X does not the element of B तो X B में नहीं है तो A में भी नहीं होगा X does not the element of A क्यों? क्योंकि A is the subset of B बाई चुकि A के सारे तत्त तो B में है और कोई तत्त X अगर B में नहीं है तो क्या वो A में होगा? खुदी सोचिए A के सारे तत्त B में है और कोई तत्त B में नहीं है तो वो A में भी नहीं होगा इसलिए X does not the element of A यहां की जगे यह निक देंगे और अब चुकिए परिभासा से फिर से यहीं परिभासा दिखिए X अगर C में है इसमें नहीं है तो इसका उल्टा क्या समझेंगे? कि यह X किसका तत्त होगा? This is X is the element of C minus A X इसका element होगा और जब X इसका element है इसका नहीं की चलने थे दिखा गिया यह इसका है अता हम कह सकते हैं कि C minus B is the proper subset of C minus A Hence proved इस तरह से यह सिद्ध हो जाएगा आईए एक question और करते हैं question number 6 6 में आपको दिया हुआ है P A बराबर P B P A का मतलब क्या है यहाँ पर? P A का मतलब है power set यानि की घाद समुच्चे और यह P B A का घाद समुच्चे, यह B का घाद समुच्चे आपको सिद्ध करना prove that A बराबर B जिदी दो समुच्चे हो के घाद समुच्चे बराबर हैं तो दोनों समुच्चे आपस में बराबर होंगे ये सिद्ध करना है हमको तो आईए देखते हैं वो यहाँ पे हम सबसे पर मैं मानेंगे माना जो है X जो है X कोई समुच्चे इस प्रकार है कि X is the subset of A तथा X पराबर जहाँ इसमार में कोई चर्क अवे हो है अब देखे हमें X is the element of X तो X is the element of यह हमने माना है कि यह X जो है कैप्टन X A का सबसेट है X अगर इसमें है तो इस A में भी होगा जाहिसी बात है because X is the subset of A यह हमने माना था अब आईए अब X और आपको पता है कि A जो है X जो यहां पर X का A का घात समुच्चे में इसके सभी उपसमुच्चे होंगे किसी भी समुच्चे का घात समुच्चे क्या होता है उस समुच्चे के सभी उपसमुच्चेों का समुच्चे उसका घात समुच्चे कहनाता है तो अब इसके घात समुच्चे में यानि X भी होगा क्योंकि यह इसका उपसमुच्चे है तो अब ता हम कह सकते हैं तब कि X is the element of P X इसका उपसमुच्चे है और इसके घात समुच्चे में सभी उपसमुच्चे होगा समुच्चे होता तो अब आईए एक्स अगर पीए है तो एक्स जो है पीवी का भी एनिमेंट होगा बी के घात समुझ्चे का क्यूं क्योंकि पीए और पीवी आपस में बरावर है और अगर यह एक्स इसका तत्व है तो इसका बना हुआ कि एक्स बी का सबसेट होगा क्योंकि घात समुझ्चे ये इसका अगर पीवी का एक समुझ्चे होगा एक्स बीए या आप कहसकते हो कि एकस के सारे तत्व बी में होंगे या कहसकते एकस अगर इसका सबसेट है दिखा दिया इसका मत्म भी यह हो गया अता है इस दा सबसेट ऑफ बी इक्विश्य नमर वान अब कुना हम इसी प्रकार फिर से एक मानें के माना वाई कोई समुच्चे है कोई समुच्चे इस प्रकार है कि वाई इस दे सबसेट ऑफ बी तथा जहां वाई बराबर वाई वाई जो है जहां वाई जो है कोई चर्ट अव्यों है अब देखिए तो यहां वाई इस दा अवाई और तो वाई इस दा अव्योंट ऑफ बी भी होगा क्योंकि क्रेप्टन वाई इस दा प्रॉपर सबसेट ऑफ बी और जब वाई बी का तक्त्त है तो इसका आर्थ यह हुआ कि यह जो है यह वाई यह यह वाई जो होगा क्रेप्टम गाई इस दा अव्योंट ऑफ पी बी क्योंकि यह जो वाई है वाई कि इसके सबी उप्समुच्यों गाद समुच्य होता और यह इसका होगा तो पीए का भी होगा Y is the element of PA क्योंकि PA बरावर PB और जब Y इस PA का element है तो जाहिसी वात है Y जो है A का भी क्या होगा subset होगा Y is the subset of A और Y अगर A का subset है तो Y का जो elements है वो A में होगे यानि Y is the element of A और Y B का element में के चलने थे A का दिखा दिया अता B is the subset of A equation 2 तो समिकर A कोई 2 से समिकर A कोई 2 से क्या निखेंगे कि A बरावर B दो समुच्चे को जब बरावर दिखाना होता है तो उनको एक दुशे का subset दिखाता है A subset भी दिखा दिखा दिया B subset A दिखा दिया अता A और B आपस में बरावर हो गए तो इस वकार जहां तक हो गया See this next video